ये छठ ज़रूरी है उस नई पौध के लिए जिसे नहीं पता कि दो कमरों से बड़ा घर भी होता है। जो शहर में जो शहर में बच्चे रहते हैं उनको लगता है कि घर जो होता है वो दो कमरों का ही होता है। जब वो अपने गांव घर आते हैं तब मालूम चलता है कि घर में आंगन भी होता है, घर में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कितने बड़े-बड़े कमरे होते हैं। उस पर है कि शुक्रिया। और मैं मन से ताकत कम लगाऊंगा, आप लोगों को ताकत ज़्यादा लगानी होगी, पहले बता देता हूँ। शुरू करता हूँ पहले अपना परिचय कि जितनी स्याह होगी रात, जितनी स्याह होगी रात निखर आऊंगा, जितनी स्याह होगी रात निखर आऊंगा, मैं जुगनू हूँ अंधेरे में नजर आऊंगा, मैं जुगनू हूँ अंधेरे में नजर आऊंगा। शुक्रिया। एक और गजल के कुछ पंक्तियां युवा साथी बैठे हुए हैं उनके लिए कि तेरी याद पत्थर, तेरी याद पत्थर मेरा दिल निशाना है, तेरी याद पत्थर मेरा दिल निशाना है कि पहली छुअन में इसे टूट जाना है। तेरी याद पत्थर मेरा दिल निशाना है कि पहली छुअन में इसे टूट जाना है, और तेरा हिज्र जाने जा यूं ही भुलाना है, तेरा हिज्र जाने जा यूं ही भुलाना है। रफ़ी की आवाज़ है साहिर का गाना है, रफ़ी की आवाज़ है साहिर का गाना है। शुक्रिया। गज़ल की कुछ और पंक्तियां सुनिएगा कि यूं पहली बार सुनो तो, यूं यूं पहली बार सुनो तो क्या खूब कहानी लगती है, यूं पहली बार सुनो तो क्या खूब कहानी लगती है, लेकिन फिर धीरे धीरे हर चीज पुरानी लगती है। यूं पहली बार सुनो तो क्या खूब कहानी लगती है, लेकिन फिर धीरे धीरे हर चीज पुरानी लगती है। और एक मिसरे की खातिर शायर सौ सौ रातें जगता है, एक मिसरे की खातिर शायर सौ सौ रातें जगता है, तब जाकर सामीन को थोड़ी हैरानी लगती है, तब जाकर सामीन को थोड़ी हैरानी लगती है। और शेर ये कि घर को जोड़े रखने में रिश्तों का धागा लगता है, घर को जोड़े रखने में रिश्तों का धागा लगता है, और आंगन के बंटवारे को बस एक निशानी लगती है, आंगन के बंटवारे को बस एक निशानी लगती है। यूं पहली बार सुनो तो क्या खूब कहानी लगती है, लेकिन फिर धीरे धीरे हर चीज पुरानी लगती है। अब मेरी जो दो कविताएं, जैसा प्रशांत ने कहा कि सबसे ज़्यादा वायरल हुई हैं, मैं वो दो कविताएं आप लोगों को सुनाता हूं। पहली कविता पलायन है, और उस पर मैं बड़े लोगों के साथ जो बच्चे यहाँ बैठे हुए हैं उनकी दाद चाहूँगा। उसकी मैं पहले भूमिका बता देता हूँ कुछ। पलायन जो कविता है वो क्या है सुन लीजिए कि बच्चे जो हैं Bihar के, वो जब टेंथ कर लेते हैं, ट्वेल्थ कर लेते हैं, तो कहते हैं घर से, ये नालंदा के, Bihar शरीफ के, गया के बच्चे कहते हैं कि मम्मी मैं टेंथ कर लिया, ट्वेल्थ कर लिया, मैं बाहर पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। वो पढ़ने तो जाते हैं, कॉलेज में एडमिशन के लिए पटना जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, लेकिन फिर वो लौट के वापस नहीं आते, वो वहीं रह जाते हैं। वो वापस जाते हैं पढ़ने के लिए, फिर वहीं रह जाते हैं, वहीं नौकरी करते हैं, वहीं बस जाते हैं। उस पर यह कविता लिखी गई है। तो जो भी बाहर रहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी कविता है। और छठ पर जो लोग लौट के आए हैं उनको पसंद आएगी। सुनिएगा कि पहले होती थी विदा बेटियां, पहले होती थी विदा बेटियां, लो अब बेटे होते हैं। पहले बेटियों की विदाई होती थी, अब बेटे जो है वो भी घर से विदा होते हैं। आप देख लीजिए गांव घर खाली पड़े हैं। उस पर कविता है कि पहले होती थी विदा बेटियां, लो अब बेटे होते हैं। इस पैसे वाली दुनिया में माँ बाप अकेले होते हैं। इस पैसे वाली दुनिया में माँ बाप अकेले होते हैं। ध्यान से सुनिएगा तो आपके आंखों में आंसू आएंगे, मैं गारंटी लेता हूं। सुनिएगा कि इस पैसे वाली दुनिया में माँ बाप अकेले होते हैं। और दिल्ली बम्बे रहने वालों तुम पैसे लाख कमाते हो। ऐ दिल्ली बम्बे रहने वालों तुम पैसे लाख कमाते हो, कभी दोस्त वोस्त कभी प्यार व्यार चाहे जितना इतराते हो। आकर देखो, आकर देखो पटना आरा छपरा में क्या क्या छूट गया। आकर देखो पटना आरा छपरा में क्या क्या छूट गया। इस पैसे वैसे के चक्कर में घर संसार तुम्हारा टूट गया। छत आंगन कमरा बिस्तर सब सामान तुम्हारे रोते हैं। इस पैसे वाली दुनिया में माँ बाप अकेले होते हैं। अब जब बच्चे आते हैं, होली पे बच्चे आते हैं, छठ पर बच्चे आते हैं, तो फिर घर की रौनक होती है। बच्चे आते हैं तभी त्योहार होता है। सुनिएगा कि होली रंगों से होती थी, अब तेरे आने से होती है। होली रंगों से होती थी, अब तेरे आने से होती है। तू जब भी नहीं घर आता है, माँ भर भर आंसू रोती है। और बिन बच्चों के घर पर कोई इतवार नहीं होता, बिन बच्चों के घर पर कोई इतवार नहीं होता। तुम तो वीकेंड मनाते हो, यहाँ कोई त्योहार नहीं होता। बिन बच्चों के घर पर कोई इतवार नहीं होता, तुम तो वीकेंड मनाते हो, यहाँ कोई त्योहार नहीं होता। कैसे बीता बचपन घर में, यादों के कांटे बोते हैं। इस पैसे वाली दुनिया में माँ बाप अकेले होते हैं। ये ये कविता यहीं तक थी। फिर बच्चों ने कहा कि सर जब हम लोग पढ़ने के लिए बाहर जाते हैं या नौकरी के लिए बाहर जाते हैं तो हम बाहर नहीं जाएं तो क्या करें, तो इसका समाधान भी बताइए कि बच्चे क्या करें। तो मैंने ये चार पंक्तियां जोड़ी हैं, सुनिएगा कि माना पैसा बहुत ज़रूरी है, माना पैसा बहुत ज़रूरी है, बाहर जाना मजबूरी है। माना पैसा बहुत ज़रूरी है, बाहर जाना मजबूरी है, पटना से दिल्ली दूर नहीं, तुम ना आओ ये दूरी है। पटना से दिल्ली दूर नहीं, तुम ना आओ ये दूरी है। और आकर देखो, आकर देखो बूढ़े तन मन, उम्र वो कैसे ढोते हैं, इस पैसे वाली दुनिया में माँ बाप अकेले होते हैं। शुक्रिया। अब वो कविता जो छठ की कविता है और आप लोगों तक पहुंची होगी कभी ना कभी, मैं वो मैं वो कविता पढ़ता हूँ, फिर अपनी जगह लूंगा और आपसे आग्रह करता हूँ कि वो प-, कविता पसंद आए तो बताइएगा ज़रूर। शुरू करता हूँ मैं कि ये छठ ज़रूरी है। छठ क्यों ज़रूरत है छठ की, और छठ की क्या-क्या महत्ता है, क्या विशेषता है, उसको मैंने इस चार लाइनों में, पांच लाइनों में कहने की कोशिश की है। सुनिएगा कि ये छठ ज़रूरी है धर्म के लिए नहीं, समाज के लिए। ये छठ ज़रूरी है धर्म के लिए नहीं, समाज के लिए, हम आपके लिए जो अपनी जड़ों से कट रहे हैं। ये छठ ज़रूरी है उन बेटों के लिए जिनके घर लौटने का ये बहाना है। ये छठ ज़रूरी है उन बेटों के लिए जिनके घर लौटने का ये बहाना है, उस माँ के लिए जिसे अपनी संतान को देखे महीनों हो जाते हैं। उस माँ के लिए जिसे अपनी संतान को देखे महीनों हो जाते हैं, उस परिवार के लिए जो टुकड़ों में बट गया है। ये छठ ज़रूरी है उस नई पौध के लिए जिसे नहीं पता कि दो कमरों से बड़ा घर भी होता है। जो शहर में जो शहर में बच्चे रहते हैं उनको लगता है कि घर जो होता है वो दो कमरों का ही होता है। जब वो अपने गांव घर आते हैं तब मालूम चलता है कि घर में आंगन भी होता है, घर में क्या-क्या चीजें होती हैं, कितने बड़े-बड़े कमरे होते हैं। उस पर है कि ये छठ जरूरी है उस नई पौध के लिए जिसे नहीं पता कि दो कमरों से बड़ा घर भी होता है, उनके लिए जिन्होंने नदियों को सिर्फ किताबों में देखा है। ये छठ जरूरी है उस परंपरा को जिंदा रखने के लिए जो समानता की वकालत करता है, जो बताता है कि बिना पुरोहित भी पूजा हो सकती है और जो सिर्फ उगते सूरज को नहीं डूबते सूरज को भी सलाम करता है। ये छठ जरूरी है गागर नींबू और सुथनी जैसे फलों को जिंदा रखने के लिए। आप सुथनी और गागर नींबू जो फल है उसको आप छठ में ही सुनेंगे और उसकी क्या आराधना है कि ये छठ जरूरी है गागर नींबू और सुथनी जैसे फलों को जिंदा रखने के लिए, सूप और दौरा बनाने वालों के लिए, ये बताने के लिए कि इस समाज में उनका भी महत्व है। और ये छठ जरूरी है उन दंभी पुरुषों के लिए जो नारी को कमजोर समझते हैं। ये छठ जरूरी है, बेहद जरूरी। शुक्रिया।